जैविक खेती का अभिप्राय एक ऐसी खेती से है जिसमें कृत्रिम रूप से निर्मित उर्वरकों और रसायनों का प्रयोग नहीं किया जाता। साथ ही जो हमारे प्राकृतिक संसाधन हैं, उनकी दक्षता बढ़ाने पर बल दिया जाता है और मृदा में रहने वाले जो जीव हैं और जो फसल चक्र हैं, उनको अपनाकर हमें खेती से उत्पादन लेना होता है। और इसका महत्व वर्तमान में इसलिए अधिक बढ़ गया है क्योंकि जो हमारा पर्यावरण है उसमें प्रदूषण हो रहा है, जल का प्रदूषण हो रहा है, हमारी मृदा का प्रदूषण हो गया है खास करके रसायनों के द्वारा, और जो किसानों की इनकम है, जो खेती बाड़ी से प्राय आय प्राप्त आय है, उसमें भी लगातार कमी आ रही है। वो इसलिए आ रही है कि जो उत्पादन लागत है वो लगातार बढ़ती जा रही है। ऐसी स्थिति में जैविक खेती एक लाभकारी विकल्प साबित हो सकता है। हमारे देश में जैविक खेती के अंतर्गत वर्ष 2013-14 में चार दशमलव सात दो मिलियन हेक्टेयर क्षेत्रफल था। इसमें से दशमलव सात दो मिलियन हेक्टेयर यानी सेवन दशमलव दो, सात दशमलव दो लाख हेक्टेयर क्षेत्र जो कृषि योग्य भूमि है, भूमि से लिया गया यानी कल्टीवेटेड लैंड है, और जो वाइल्ड हार्वेस्ट और फॉरेस्ट है वहाँ से लगभग तीन दशमलव नौ नौ मिलियन हेक्टेयर या उनतालीस दशमलव नौ लाख हेक्टेयर क्षेत्र में जैविक खेती की गई है, जो प्रमाणित भी की गई थी। साथ ही हमारे देश में राजस्थान, मध्य प्रदेश, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश और उत्तर पूर्वी राज्यों में जैविक खेती को अपनाया जा रहा है। जैविक खेती का हमारी जो परंपरागत खेती है उसके स्थान पर ये जो जैविक खेती है उसका काफ़ी बड़ा स्थान हो सकता है। खास करके मृदा में जो जैव पदार्थ की मात्रा लगातार घटती जा रही है, मृदा की गुणवत्ता में गिरावट आ रही है, उसकी उर्वरता में कमी आ रही है, उसमें पोषक तत्वों की कमी आ रही है, इन सबको दूर करने के लिए ज़रूरी है कि हम मृदा में जैव पदार्थ को बढ़ाएं, जो जैविक खेती में अनिवार्य रूप से बढ़ता ही है। तो इस प्रकार हम जैविक खेती के द्वारा जो मृदा की उर्वरता है और जो उत्पादकता है उसको बढ़ा सकते हैं और इसका एक बड़ा योगदान हो सकता है। और साथ ही पर्यावरण प्रदूषण जो हो रहा है, जो हमारी गैसेस, हमारी जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं वो निकलने, उनमें भी कमी लाई जा सकती है। वास्तव में जो हमारी रासायनिक खेती या जो आधुनिक खेती आई है वो हरित क्रांति के बाद हमारे देश में आई है। उसके पहले जो हमारे किसान आ, खेती कर रहे थे, जिसको सर एल्बर्ट होवार्ड ने भी काफ़ी अप्रिशिएट किया था, वो खेती वास्तव में हमारे देश में जैविक खेती ही थी और वही खेती वर्तमान समय में जो हमारी सरकार है वो परंपरागत खेती मानती है। यानी जैविक खेती को ही आजकल हम परंपरागत खेती भी मान सकते हैं, अगर हम पुरानी तरफ इतिहास पे अपने नज़र दोहराते हैं।